हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज का टॉपिक compounding. Compounding जुए में काम करती है कि नहीं करती है, इस पर है। जैसा कि आप लोग जानते हो, मेरे साथ जुड़े हुए हो आप लोग काफ़ी टाइम से, मैं हमेशा compounding के खिलाफ हूँ। Compounding के खिलाफ होने का कारण क्या है, कई बार बताया है, फिर बता रहा हूँ, बीच बीच में बताना पड़ता है। Compounding जो है उसको दुनिया का आठवां अजूबा बोला जाता है कि compounding काम करती है और हंड्रेड वन परसेंट काम करती है। Compounding का मतलब क्या है कि आपने कोई एक चीज़ ऐड करी, उससे आपको कोई एक परसेंट मिला, अगले दिन आपने वही चीज़ दोबारा ऐड करी, अब आपको वो दो परसेंट मिला, एक उसका और एक उसका। और तीसरे दिन वो दो चीज़ नहीं है, वो दो चीज़ के साथ वो पहले दिन का एक परसेंट और दूसरे दिन का दो परसेंट भी ऐड हो गया। अब वो दो चीज़ नहीं देगी, अब वो दो चीज़ के साथ जो ये जुड़ा हुआ है, परसेंटेज ऐड हुआ है, उसका भी बढ़ के मिलेगा। इसको बोलते हैं compounding. ब्याज के रूप में इसको चक्रवृद्धि ब्याज बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे मान लो आपने, हम एफडी करते हैं तो सात आठ परसेंट का ब्याज जो मिलता है उसमें लगभग सात साल में पैसा डबल होता है। पहले ब्याज ज़्यादा था तो पाँच साल में हो जाता था, पर अभी सात साल में डबल होगा। तो वो डबल कैसे होता है? क्या वो हर साल सात परसेंट ही ऐड होता है? नहीं, वो पहले साल मान लो एक लाख रुपए की आपने एफडी की तो एक लाख रुपए का सात परसेंट मिलेगा। अगले साल कितना हो गया? एक लाख सात हजार। अब आपको मिलेगा एक लाख सात हजार का सात परसेंट। और ये मैं एक साल बता रहा हूँ, ऐसा एक साल नहीं होता, ये महीने का भी होता है कि भी मतलब सात परसेंट साल का मतलब महीने का आधे परसेंट से थोड़ा सा ज्यादा। तो हर महीने का आधा परसेंट ब्याज जुड़ा, अगले महीने का वो आपका अमाउंट और उसका आधा परसेंट उस पर ब्याज मिला, ऐसे करके ये पैसा डबल होता है। और ये होता है, इसको कोई नहीं रोक सकता, ये बिल्कुल सही है। ये समझदारी में भी होता है। आज आपने किसी एक अच्छा वीडियो देखा, उससे कुछ सीखा, अगले दिन किसी और का वीडियो देखा, उससे कुछ सीखा, उसी का वीडियो सीखा, दू-, दूसरा देखा, उससे फिर सीखा। अब आपने दस वीडियो देख ली है दस दिन तक, अब आपके अंदर कुछ सीख सीख के आपके अंदर कुछ अपग्रेड हुआ। तो जब आप ग्यारहवें दिन वीडियो देखोगे तो आप सिर्फ उतना ही नहीं सीखोगे जितना पहले दिन सीखा था। अब आपकी सीखने की क्षमता बढ़ जाएगी क्योंकि अब आप सीख चुके हो कुछ। दूसरा, आप उससे और बेहतर वीडियो चुन लोगे क्योंकि अब आप अपग्रेड हो गए हो, तो अब आपको जो कल तक बहुत अच्छा वीडियो लग रहा था, अब आपको उससे ऊपर का वीडियो अच्छा लगेगा क्योंकि अब आपका लेवल बढ़ गया है। तो समझदार बनने में भी compounding काम करती है। पर जुए के अंदर compounding बिल्कुल काम नहीं करती है। क्यों नहीं काम करती है? क्योंकि compounding में एक चीज चाहिए होती है, वो है कंसिस्टेंसी, नियमितता बोलते हैं ना उसको, लगातार एक चीज पर बने रहना। आप उसको अनुशासन भी कह सकते हो, डिसिप्लिन कह सकते हो, पर मैं उसको कंसिस्टेंसी कहता हूँ, टिके रहना।
ठीक है। अब जब आपने पैसा डाला तो आप टिके हुए हो, वो पैसा डाल के आप भूल गए, वो अपने आप काम कर रहा है, बढ़ रहा है। समझदार बनने की बात आई, आप ऐसे माहौल में रहते हो, रोज एक किताब का एक पेज पढ़ते हो, अगले दिन एक पेज पढ़ते हो, वो भी ठीक है। जिस दिन किताब नहीं पढ़ोगे, जिस दिन किताब नहीं पढ़ोगे उस दिन क्या होगा, उस दिन ऐड नहीं होगी कोई बात, पर क्या कोई बात घटेगी? नहीं घटेगी भी नहीं। जब आपने पैसा एफडी के लिए डाल दिया, उन्होंने बोला फिक्स हम सात परसेंट का ब्याज के हिसाब से एफडी देंगे आपको, पांच साल बाद, सात साल बाद इतना पैसा आपको मिलेगा, वो फिक्स है। तो अगर हिंदुस्तान में अगर मार्केट नीचे चली गई, महंगाई दर बढ़ गई, घट गई, आपको वो उतना फिक्स उन्होंने गारंटी दिया हुआ है, वो आपको मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी उन्होंने कैलकुलेट किया है कि इतनी महंगाई दर है तो इससे एक डेढ़ परसेंट कम में ही हमें कमिटमेंट करनी है, तो घटने का स्कोप नहीं होता है, तो वहां पर compounding काम करेगी, बढ़ेगी। जुए में क्यों नहीं काम करेगी? जुए में compounding के काम ना करने के दो महत्वपूर्ण कारण है, और भी कारण है डिटेल में, पर दो काफी है आपके लिए। पहला कारण जो मैंने बताया कि compounding हंड्रेड परसेंट परसेंट काम करती है, वहां पर क्या है, चीजें बढ़ेंगी या टिकी रहेंगी पर घटेंगी नहीं। जुए में क्या ऐसा होता है? जुए में आपका पैसा बढ़ता है, बढ़ता है, घटता भी है, बढ़ता है, घटता भी है, घटने का भी चांस है जो बाकी जगहों पे नहीं है। यहां पर compounding नेगेटिव भी काम कर सकती है या पॉजिटिव वे में वैसे काम करेगी नहीं। पांच परसेंट आपने बढ़ाया, फिर पांच परसेंट बढ़ाया, फिर आपने दस परसेंट नीचे पे आ गए, फिर आपने पांच परसेंट बढ़ाया, फिर आपने पांच परसेंट बढ़ाया, फिर आप सात परसेंट नीचे आ गए, फिर आपने बढ़ाया, ये चलेगा। एक ये कारण है कि इसमें पैसा घटता है, घटने का चांस है। जुए में ना जीत, रोज तो जीतोगे नहीं, कभी कभी आप डालोगे एक लाख रुपए की पांच हजार बढ़ा के बंद करूंगा, वो एक लाख से एक हजार भी नहीं होगा, ऊपर जाएगा ही नहीं। या आपने पांच हजार सोचा वो तीन हजार जाएगा, तीन हजार से ऊपर जाएगा नहीं, फिर घट जाएगा, क्या करोगे उस दिन? तो जुए में compounding ना काम करने का सबसे बड़ा कारण है कि compounding उन जगहों पर काम करती है जहां पर चीजें घटती नहीं है, टिकी रहती हैं या बढ़ती हैं। अगर आप समझदार बनने पर compounding का काम कर रहे हो और अगर आपने उस दिन कोई किताब का पेज नहीं पढ़ा या कोई ऐसी बात नहीं सीखी जिससे आप समझदारी बढ़े, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपकी समझदारी घट जाएगी, वो जितनी है उतनी तो रहेगी। Compounding में जब आप gambling में compounding को अप्लाई करते हो तो आपका पैसा घटता भी है। आप आज नहीं बढ़ा पैसा, आज नीचे चले गए। और कमाल की बात यह कि आपने घटने का इसको बढ़ने से ज्यादा रखा हुआ है। स्टॉप लॉस लोग दस परसेंट लगाते हैं, बढ़ने का चार परसेंट पांच परसेंट रखते हैं। कुछ तो ऐसे ऐसे महान लोग हैं, बुद्धिजीवी लोग, जो एक एक दो दो परसेंट पर compounding कर रहे हैं, दो परसेंट ऊपर पांच परसेंट नीचे। दूसरा सबसे बड़ा कारण क्या है? कंसिस्टेंसी, अनुशासन के तहत, डिसिप्लिन के तहत तहत टिके रहना। मुझे आप एक बार बताओ, जुए की कमाई को क्या बोलते हैं? जुए से कमाना है, लॉटरी से कमाना है, इस कमाई का नाम क्या है? इसको बोलते हैं इजी मनी। इजी मनी, आसानी से पैसा आना, क्योंकि इसके लिए आपने कोई मेहनत नहीं करी, कोई आपने कोई इन्वेस्टमेंट करके इंतजार नहीं किया छह महीने, आपने कोई ऐसा नहीं किया कि दस लाख रुपए लगा के कोई दुकान खोली और रोज के आप थोड़े थोड़े करके पाँच सौ हज़ार रुपए का प्रॉफिट कमा रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है। इसमें सीधा आप पाँच हज़ार, दस हज़ार, पचास हज़ार लेके बैठे, या तो पैसा जाएगा या पैसा आएगा। तो इसलिए इसको कहा जाता है ईजी मनी, आसानी से आने वाला पैसा। आसानी से आने वाले पैसे को सब लोगों ने क्यों नकारा है, बड़े बुजुर्गों ने भी क्यों बोला है कि ये सबसे खतरनाक है? क्योंकि आसानी से आया हुआ पैसा दिमाग के अंदर अहंकार पैदा करता है, खोपड़ी के शैतान को और मजबूत करता है, क्योंकि आसानी से पैसा आया है। आदमी कहता है अरे मेरा क्या है यार, मैंने जाकर के दो बैट लगानी, मेरा तो पैसा आ जाएगा, मैं तो यूं कमा लेता हूँ, मैं तो फन्ने का हूँ, मैं तो तीस मार का हूँ। ये एटीट्यूड आता है। आपके अंदर भी आया होगा जब आप जीतते हुए लगातार दो दिन, सबके अंदर आता है, है ना। तो यहाँ पर आसानी से आने वाला पैसा है। आसानी से आने वाला पैसा करता क्या है? दिमाग खराब करता है। वो जो मैं बोलता हूँ खोपड़ी पर शैतान नाचता है, उसको जाग जगा देगा, उसको नचवा देगा, क्योंकि आसानी से आए ना, एरोगेंस, ओवर कॉन्फिडेंस आना ही आना है, पार्ट है इसका। अब देख लो दुनिया का इतिहास उठा के देख लो, किसी भी लोगों के बारे में जान के देख लो, बायोग्राफीज पढ़ लो, जब जब जिन जिन लोगों ने आसानी से कामयाबी हासिल करी है उन्होंने बहुत बड़ी गलती करी है, बहुत नीचे आए हैं, फिर दोबारा भले ही कामयाबी से खड़े हुए हैं पर पहली बार नीचे आए हैं, दूस-, क्योंकि दूसरी बार तो सबक सीख गए थे। कितने इंटरव्यू में लोगों ने माना है कि यार हम घमंड में आ गए थे, हमने गलती कर दी, हमने ये किया, क्योंकि आसानी से आने वाला पैसा दिमाग खराब करता है। अब जिस जगह पर आसानी से पैसा आ रहा है और दिमाग खराब होने की संभावनाएं पूरी है, वहां पर आप बात करो अनुशासन की, डिसिप्लिन की, टिके रहने की, पॉसिबल है क्या? compounding की एक सबसे बड़ी कमजोरी क्या है मालूम है? compounding अपने 70-80% के बाद जा करके असली प्रॉफिट देना शुरू करती है, जिसके लिए आपने compounding की होती है। एक लाख रुपए डाल के आपने दो परसेंट बढ़ाया तो कितना हुआ? एक लाख दो हजार रुपया हुआ। अगले दिन आपने दो परसेंट बढ़ाया तो कितना हो गया? एक लाख दो हजार का दो परसेंट लगा लो, कितना होगा? अट्ठाईसवें तीसवें दिन जाके आपको एक बड़ी रकम दिखेगी। पर मैं बात ये कर रहा हूं कि जब आप लगातार पिछले बीस दिन से आपका प्रॉफिट बढ़ रहा है, मैं मान लेता हूं, हम चलो मानते हैं नहीं घटा, आप बहुत बड़े तोप हो, तीस मार्क हो, बीस दिन के अंदर भी आपका दिमाग नहीं खराब होगा। अगर दिमाग नहीं खराब होगा तो फिर तो आप बहुत बड़े संत हो, आप तो नॉर्मल इंसान ही नहीं हो। और अगर इतने ही दिमागदार हो तो फिर जुआ क्यों कर रहे हो, खेल रहे हो? आसानी से आया हुआ पैसा दिमाग खराब करेगा, दिमाग खराब होगा, आप बहकोगे, आपसे अनुशासन, डिसिप्लिन, संयम, कंसिस्टेंसी सब टूटेगी, और जिस दिन वो टूटेगी उस दिन सिर्फ आपके ऊपर का मुनाफा नहीं जाएगा, वो जो आपने बड़ी रकम दाव पे लगाई हुई है वो भी जाएगी, वो भी जाएगी। तो सवाल ये है कि ये जब चीजें इतनी क्लियर है तो लोग क्यों करते हैं? लालच में आसानी से पैसा कमाना बड़ा आसान लगता है ना, बड़ी रकम डालो, छोटा सा बढ़ाना है वो तो बढ़ ही जाएगा। हाँ बिल्कुल, दस में से नौ बार बढ़ेगा, एक बार नहीं बढ़ेगा। जिस दिन नहीं बढ़ेगा आपका सिर्फ मुनाफा नहीं जाएगा, आपका प्रिंसिपल मूलधन भी दाव पे लगा हुआ है वो भी जा सकता है, और जाता है ज्यादातर। जब जाता है तो फिर बदले लेने की भावना आती है, फिर आदमी और पैसों का इंतजाम करता है कि अब नहीं गलती करूंगा, अब मैं बड़ा बड़ा खेलूंगा, अब मैं ऐसा करूंगा, और फिर वो और पैसा देता है। ऐसे करके लोग लाखों करोड़ रुपया जुए में हारते हैं।
तो सवाल ये उठता है कि लोग कंपाउंडिंग क्यों करते हैं? लालच की वजह से। दूसरा सवाल ये उठता है कि लोग कंपाउंडिंग करवाते क्यों हैं? अगर ये इतना ही क्लियर है, सोचो अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि कंपाउंडिंग करो और इसमें पैसा बनता है, मैं आपको दिखाता हूं बना के। और मैंने क्या किया, आप लोगों को बोला कि आओ मेरे साथ एक प्लेटफॉर्म पर, एक पर्टिकुलर साइट पर, एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पर, इस जगह पर आओ, और मैं आपको जो भी बोलूं वैसे करते रहना, मेरा बढ़ेगा आपका भी बढ़ेगा। आप में से हजार आदमी मेरे साथ आ गया मेरी बातों में, और बड़ा सेफ भी लग रहा है, या सिर्फ एक लाख रुपए डाल के चार परसेंट पांच परसेंट ही तो बढ़ाना है, सबको सेफ लगा। मैंने खेलना शुरू किया, आप लोग मेरे साथ खेल रहे हो। मैंने जैसे ही पांच परसेंट बढ़ाया, गेम बंद कर दी। ओके दोस्तों देखो हमने आज का पांच परसेंट बढ़ा लिया, हमने आज का अपना कंपाउंडिंग पूरा किया, okay good bye thank you, मैंने बंद कर दिया। इस बात की क्या गारंटी है कि वो जो हजार लोग आपको देख रहे थे उसमें से कितने लोग बंद करेंगे? सोचो आप, गेम समझो। अब उसमें से जिन लोगों ने बंद नहीं किया वो तो और खेलेंगे, वो कह रहे पांच हजार बढ़ गया तो हम तो बीस हजार भी बढ़ गए, क्योंकि दिमाग का कीड़ा भी नहीं शांत हुआ जो खेलने का है, तो वो और खेलेंगे। उसमें से अगर सौ लोग भी अपना बीस बीस हजार हार गए या उनका स्टॉप लॉस हिट हो गया, पचास लोग जो है वो और बड़े बढ़ा करके बंद किया, डिसिप्लिन नहीं फॉलो किया, और फिर और अगले दिन यही गलती करी और फिर एक दिन ज्यादा बड़ी रकम गंवा दिया। अब आप लोग बोलोगे कि यार आपने तो बोला था यार कंपाउंडिंग के चक्कर में, तो भाई मैंने तो बोला था डिसिप्लिन, मैंने तो बोला था अनुशासन, मैंने तो बोला था संयम, मैंने तो बोला था इसमें तो बहुत धैर्य चाहिए। अब आपने धैर्य नहीं किया, मेरी क्या गलती, मैंने तो बोला था। आप देखोगे यार बात तो सही है, इसने बोला था रुक जाना, ये तो रुक गया, हम रुके नहीं, गलती हमारी है। आप ट्रैप को समझे नहीं, आप स्कैम को समझे नहीं, आपने क्या किया, अपने आप को दोष दे दिया कि हम नियम फॉलो नहीं कर पाए। अरे अकलमंदो, नियम फॉलो किया ही नहीं जा सकता था। जब मैं ये बात बोलता हूं तो कई लोग बोलते हैं अरे नहीं नहीं सर आप बेवकूफ बना रहे हो, गलत बात बोल रहे हो, वो फलाना इतना अच्छा बोल रहा है, वो सबूत दे रहा है, वो ये कर रहा है, वो वो कर रहा है। अरे हाँ बिल्कुल सही यार, वो रुक गया, आप रुके क्या? उल्टा आप जिम्मेदारी खुद उठा रहे हो कि हम नहीं रुके इसलिए दोष हमारा है। मैं जानता हूं कि आप रुक ही नहीं सकते, एक दिन रुकोगे, दो दिन रुकोगे, दस दिन, कंपाउंडिंग के लिए तीस दिन आपको काम करना पड़ेगा, पंद्रह दिन बाद गलती करोगे। अब सोचो हजार आदमी खेल रहा है, किसी ने पंद्रह दिन बाद गलती करी, किसी ने अठारहवें दिन गलती करी, किसी ने उन्नीसवें दिन गलती करी, किसी ने बीसवें दिन गलती करी। वो जो प्लेटफॉर्म है वो पैसा रोज बना रहा है, क्योंकि रोज एक आदमी गलती कर रहा है मिनिमम, एक नहीं रुक रहा है और वो अपना पैसा गंवा रहा है। और दोषी भी वो खुद को मान रहा है कि नहीं सर आप तो ठीक थे, मैं नहीं रुका, मेरे मेरे लालच ने मरवा दिया। मैं जानता हूं कि आपके अंदर लालच है, वो आपको मरवाएगा ही मरवाएगा। इसलिए मैं बोलता हूं कि हमेशा छोटी रकम से, पहली बात तो जुआ छोड़ दो, नहीं छोड़ सकते छोटी रकम दाव पे लगाओ ताकि जाए तो छोटा जाए और आपके पास ज्यादा मौके हो। बड़ी रकम गवा दोगे कुछ नहीं होगा। बहुत लोग बोलते हैं हमने कंपाउंडिंग में अपने आप को बर्बाद कर दिया, हमने बहुत बड़ी रकम गवा दी, उतनी रकम को अगर हम छोटे छोटे हिस्सों में ट्राई करते तो एक हमें लंबा वक्त मिलता, कई सारे मौके मिलते, हो सकता है देर सवेर हारते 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 हमें ये समझ आ जाती कि यार जुआ हमारे लिए नहीं बना। पर आप तो एक ही बार में सुपड़ा साफ करवा लोगे।
और ये बड़ी कमाल की बात है कि अपनी एक बड़ी रकम डालो, जिस दिन आपने जीतना हो तो उस दिन तो हम चार पांच परसेंट जीतेंगे, जिस दिन आपने हारना हो तो हम दस परसेंट स्टॉप लॉस पे जाकर के रुकेंगे। अब आ जाओ तो ये बात स्टॉप लॉस की कि आप फॉलो कर रहे हो, उस दिन रकम बढ़ी नहीं, बढ़ी नहीं, तो ये लोग क्या बोलते हैं, स्टॉप लॉस पे रुको। देखो दोस्तों नियम कितना पक्का है, देखो दोस्तों कितना धैर्य है, कितना अनुशासन है मेरे अंदर, मैं स्टॉप लॉस पे रुक गया। वो जो आपके साथ हजार आदमी खेल रहा है उसमें से कितने लोग स्टॉप लॉस पे रुकेंगे बॉस? वो तो नीचे स्टॉप लॉस को हिट करके भी पार करके चले जाएंगे, उनकी तो रकम चली जाएगी। सवाल ये कि फिर ये करवाते क्यों है, कहाँ लेके जा रहे हैं, किनको फायदा हो रहा है, किनकी तरफ आपका पैसा जा रहा है? मैं तो क्लियर कह रहा हूं कि मेरी किसी ट्रिक स्ट्रेटेजी से आप कभी बड़ा नहीं जीत सकते। जुए में करियर नहीं बनाया जा सकता, compounding जैसी कोई चीज नहीं होती। बड़ी रकम से छोटी रकम बनाने जाओगे, ज्यादा बार बनाओगे, पर एक बार में जाएगी तो बड़ी रकम भी जाएगी। मेरी किसी ट्रिक स्ट्रेटेजी से कभी भी आप बड़ा नहीं जीत सकते। मैं बहुत डिफेंसिव छोटा प्लेयर हूं, बहुत छोटी छोटी गेम खेलता हूं, हिट एंड रन स्ट्रेटेजी, छोटा सा हिट करता हूं, भाग जाता हूं। जिस दिन मेरा वो लेके जाता है, छोटा लेके जाता है, जिस दिन मुझे देता है मेरी रकम से डबल या उससे थोड़ा ज्यादा देता है, मैं चुपचाप आ जाता हूँ। वो भी आसानी से बन जाए तो ठीक है, नहीं तो जो बचता है वो ही लेकर के आ जाता हूँ। रेगुलर में जुआ नहीं खेलता, जुआ जितना कम खेलोगे उतना जीतने की संभावना ज्यादा है। अगर रोज जुआ खेलोगे तो पक्का खोपड़ी पर शैतान नाचेगा, कंट्रोल नहीं कर पाओगे क्योंकि आपका दिमाग पजल हो जाएगा। और compounding के अंदर आपको रोज compounding करनी पड़ेगी। बर्बादी के अलावा कुछ नहीं है। बाकी आप समझो, रोटी खाते हो या गोबर खाते हो, फैसला आप खुद करो, वरना भाड़ में जाओ, मेरे बाप का क्या जा रहा है। बेचो अपने घर बार को, बेचो आखिरी बर्तन तक बेचो। मैं कहां से कमाता हूं, मैं क्या करता हूं, इन सब में उलझा रहे हैं वो आप लोगों को। अरे मैं काले चोर को लूट करके आ रहा हूं, मैं आप लोगों को बेवकूफ बना रहा हूं, इससे क्या फर्क पड़ रहा है? आप ये देखो आपका भला किसमें है। छोड़ो, मुझे भी गाली दो, मेरे भी चैनल को दफा करो, अपना फायदा देखो ना बेवकूफों, अपना फायदा देखो कि आपका फायदा कहां है, कहां पर आपका पैसा बच सकता है, कहां पर आपका पैसा ज्यादा दाव पे लगा हुआ है, अपनी अकल लगाओ ना। कमाल है। ये बात मैं कब से, चार साल से बोल रहा हूं। बाकी आप लोगों की मर्जी यार। Okay, good bye, thank you.